ओके, ये तीनों फॉर्मूले आप देख लीजिए। तीनों को याद करने का आसान तरीका ये है कि तीनों में a square by two, a square by two, a square by two आएगा, ठीक है, ये पहला टर्म। लेकिन मैं पहला टर्म अभी छोड़ के दूसरा टर्म याद करा देता हूँ। दूसरा टर्म जो इसमें आएगा, जिसको मैं ग्रीन कलर से हाईलाइट कर रहा हूँ, वो ये वाला है। तीनों बार x by two into the question itself, question मतलब जो यहाँ लिखा हुआ ना इंटीग्रैंड, वही का वही आइटम यहाँ पे छाप दो। तो एक्स बाई टू तीनों बार आ रहा है, देखो x by two, x by two, x by two, और वही का वही इंटीग्रैंड यहाँ पे छप जा रहा है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा आसान हो जाएगा आपके लिए याद करना। अच्छा, तो ये सेकंड वाला पार्ट तो हमसे याद हो गया, जो ग्रीन से मैंने थोड़ा सा शेड कर रखा है। फर्स्ट वाले पार्ट में आ जाते हैं। तो तीनों वाले, तीनों पार्ट में आपको ए स्क्वायर बाई टू नज़र आ रहा है, a square by two, a square by two, a square by two, ठीक है, except for this minus sign, बाकी सब कुछ देखिए सिमिलर रहेगा। पहले वाले में sine inverse of x by a आएगा, कौन सा वाला, जिसमें एक्स पहले नहीं है, देखो एक्स बाद में है यहाँ पे, है ना, आप एक्स को बाद में पहले नहीं लिख पा रहे हैं अगर, तो साइन इनवर्स आएगा। अगर आप एक्स पहले लिख पा रहे हैं तो फिर क्या आता है, log of x plus the question itself again, log of x plus the question itself, मतलब ये क्वेश्चन पूरा यही का यही चीज़ यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। वही चीज़ है कि a square by two, a square by two, a square by two, ठीक है, जहाँ पर एक्स बाद में वहाँ पे sine inverse x by a, जहाँ पर एक्स पहले है वहाँ पे log of x plus the question itself, x plus the question itself. Last में आप चुपके से माइनस लगा देना, ठीक है, कौन से वाले में, जिसमें माइनस है एक्चुअल में, जिसमें एक्स पहले है ऑफ कोर्स और माइनस है, ठीक है। बाई चांस अगर आप चैनल पे नए हैं तो go to the channel please and go to the playlist. आप देखेंगे यहाँ पे प्लेलिस्ट में सारे चैप्टर्स बहुत सिस्टमेटिकली अपलोडेड है, each and every topic lecture by lecture in a very unique sequence. जैसे कि हम यहाँ पे डेफिनेट इंटीग्रेशन में जाते हैं तो you will get every lecture 1 2 3 4 5 6 and I promise you, you will definitely enjoy learning from it. Please like, subscribe and share.